कालिदास और aryabhatt को तो आप जानते ही होंगे। जहां कालिदास को उनके प्रसिद्ध रचना मेघदूत के लिए जाना जाता है, वहीं aryabhatt की प्रसिद्धि का कारण पाई का आविष्कार था। लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी, दोनों महान विभूतियां समकालीन थे और चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार के नवरत्न थे। इस वीडियो में आप ऐसे ही रोचक तथ्य को जानेंगे। आप इतिहास के कुछ बेहद ही प्राचीन तथ्यों से अवगत होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। भारतीय राष्ट्रीय congress का नाम तो सुना ही होगा। इसकी स्थापना अठारह ईस्वी में डॉक्टर ए ओ ह्यूम द्वारा की गई थी। यही वह पार्टी थी जिसने भारत की आज़ादी में अहम भूमिका निभाई थी। मगर रोचक तथ्य यह है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद भारतीय राष्ट्रीय congress के सबसे कम उम्र में अध्यक्ष बने। 1923 ईस्वी में इन्होंने पद संभाला जब वह महज 35 वर्ष के थे। आपको मालूम ही होगा, अंग्रेजों ने भारत पर लगभग 200 वर्षों तक शासन किया। इस दौरान अंग्रेजों ने अपने प्रभाव से भारत की संस्कृति व सभ्यता को भी प्रभावित किया। लेकिन हद तो तब हो गई जब अंग्रेजों ने सन 1835 ईस्वी में अंग्रेजी भाषा को भारत का राजभाषा घोषित कर दिया। लॉर्ड विलियम बेंटिक, जो कि उस वक्त भारत के गवर्नर जनरल हुआ करते थे, उन्होंने लॉर्ड मैकाले के सलाह पर भारत की राजभाषा अंग्रेजी को बनाने का निर्णय लिया और इस प्रकार अंग्रेज चले गए मगर अंग्रेजी छोड़ गए। भारत के संविधान के बारे में आप जानते ही होंगे, यह दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। पर क्या आपको पता है, सन 1934 में mnroy ने भारत को अपना संविधान होने की बात रखी थी और इस तरह भारत के संविधान का निर्माण प्रशस्त हुआ। mnroy के बारे में एक और ख़ास बात यह है कि इन्होंने ही वर्ष 1921 ईस्वी में सीपीआई की नींव रखी। सीपीआई मतलब communist party of India. Mahatma Gandhi, जिन्हें प्यार से हम बापू भी कहते हैं, आपको तो पता होगा ही, बापू पहले बैरिस्टर थे। इन्होंने दक्षिण अफ्रीका में वकालत भी की थी और वहां हो रहे नस्लभेदी हिंसा के विरुद्ध आवाज़ भी उठाए। मगर क्या आपको पता है, वह समाचार पत्र के प्रकाशक भी रहे। सन 1903 में इंडियन ओपिनियन नामक समाचार पत्र का प्रकाशन भी किए। सिकंदर, अलेक्जेंडर द ग्रेट, जिसने पूरी दुनिया जीतने का ख्वाब देखा था और लगभग पूरी दुनिया को जीत भी लिया, मगर भारत में उसके अभियान का अंत हो गया था। भारत आक्रमण के दौरान पंजाब के राजा पोरस से युद्ध हुआ। इस युद्ध के दौरान सिकंदर घायल हुआ और उसकी मृत्यु हो गई। लेकिन आपको पता है, भारत का अपना ही सिकंदर था alauddinkhilji, खिलजी वंश का शासक। यह वही खिलजी है जिसके किस्से बहुत मशहूर हुए। महारानी पद्मावती, जिसने खिलजी से ही रक्षा के लिए जौहर किया था। बीते दिनों इस पर padmavat मूवी भी बनी थी, जो विवादों के कारण सुर्खियों में भी थी। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।